मंडी की हाकी कलब तीम चंबा में होने वाले अंतराष्ट्रिय मिंजर मेले में भाग लेने जा रही है इसके साथ ही मेले में आयोजीत खेल प्रतियोगिताओं में बाहरी राज्यों की टीमें भी भाग ले रही है जिसके चलते मंडी हाकी कलब की खिलाडी 26 चुलाई को चमबा के लिए रवाना हुए खिलाडी चमबा में अपना जोहर दिखाएंगे इस टीम के रवाना होने पर हाकी कलब के कोच एलपी गुलेरिया ने बताया कि मिंजर मेले में होने वाली प्रतियोगीताओं में बाहरी राज्यों से आईटी में भी भाग ले रही है जिसके चलते हाकी कलब मंडी की महलाएं और पुरुस खिलाडी भी हिस्सा ले रहे हैं पकी कोच एलपी गुलेरिया आपसे रूब रहू हूँ हमारी काफी सालों के बाद जो बचे डिली यहां पर ट्रेनिंग करने आते हैं यह बॉइज और गल्स की काफी सालों के बाद यहां से जो टीम चंबा मिंजर मिले में जो इंटरनेशनल फेर होता है वहां पर बहुत अच्छा टूर्नामेंट होता है बार्स की आउट ओफ स्टेट्स भी काफी टीमें खेलने आती है आज हमारी होकी की टीम चंबा के लिए जा रही है उन बच्चों को मैं सबको अपनी शुब कामने देता हूं कि वह वहां जाकर अच्छा खेले होकी से हमारा नाइटीन नाइटीन सिक्स में हमने इसकी शुरुआत की थी हिम होड़ कप की तो उसको लग बग आठ साल तक हमारा यह कप चला था उसके बाद यह कब सोलन में शिफ्ट हो गया था उसके बाद वह यहां रिज्वीजी टीसी होते थे तो उन्वे इसको सोलन ले गए खे तो उसके बाद हमारा यहां पर बड़ा टूर्नमेंट नहीं लिए तो उमें बड़ी खुशी है कि अमारी टीम यहां मंडी से अपना चंबा के लिए जा रही है, तो मुझे लिए है, सुपका में जोड़ी है